Interstellar, the Dark Knight, Inception और टेनेट जैसी फिल्मों को डायरेक्ट करने वाले क्रिस्टोफर नोलन आज सिनेमाघरों में लेकर आए हैं अपनी फिल्म ओपनहाइमर, जिसमें आपको दिखेंगे किलियन मर्फ़ी, एमिली ब्लंट, उनके साथ मैट डेमन और रॉबर्ट डाउनी जूनियर। अब ये जो फिल्म है ये कहानी है American physicist J Robert Oppenheimer की, और स्पेशली ये बात करती है 1945 में दुनिया के पहले न्यूक्लियर टेस्ट की, जो कि अमेरिकी सेना के लिए किया गया था और इसका नेतृत्व कर रहे थे ओपनहाइमर और उस कोड का नाम था ट्रिनिटी। टाइम्स ऑफ इंडिया की रेणुका व्यवहारे ने इस फिल्म को दिए साढ़े चार स्टार्स और वो लिखती हैं कि बॉम्ब को बनाना और उसका टेस्ट करना महज इस फिल्म का एक हिस्सा भरी है। उस बॉम्ब को जिसने बनाया है उसके दिमाग को स्टडी करती है ये फिल्म। क्रिस्टोफर नोलन ने बहुत क्लेवरली ओपनहाइमर के दिल और दिमाग को एक दूसरे के खिलाफ खड़ा कर दिया है और उन दोनों के बीच जो डिस्कनेक्ट है वही फिल्म का सेंट्रल प्लॉट है। कैमरे की बात करें तो बहुत कमाल के शॉट्स लिए हैं, किरदारों के बिल्कुल पास जाकर उनके अनसेड इमोशंस यानी कि उनकी आंसू की एक एक बूंद को बहुत बारीकी से कैप्चर किया है, कमाल है। और जो साउंड है, जो म्यूजिक है, वो आपको बांधे रखता है सीट से। हिंदुस्तान लाइव में लिखा गया है कि ये फिल्म क्रिस्टोफर नोलन की बाकी फिल्मों से काफ़ी अलग है। अमूमन क्रिस्टोफर नोलन की फिल्मों में ज़्यादा विजुअल्स होते हैं और डायलॉग्स कम होते हैं, लेकिन इस फिल्म में डायलॉग ज़्यादा हैं और उन्हें काफ़ी संजीदगी के साथ लिखा गया है। विजुअल्स भी बिल्कुल परफेक्ट हैं, ना कम ना ज़्यादा। म्यूज़िक इस फिल्म का एक स्ट्रॉन्ग पॉइंट है जो कि काफ़ी असरदार है। मतलब छोटे-छोटे साउंड इफेक्ट्स को पिरोकर ऑडियंस के एक्सपीरियंस को बेहतर किया गया है और किलियन मर्फ़ी का काम बेहतरीन है। और रॉबर्ट डाउनी जूनियर ने बता दिया है कि भाई आयरन मैन के अलावा भी मैं एग्जिस्ट करता हूं और काफ़ी बेहतर काम करता हूं। एनडीटीवी के साइबल चैटर्जी ने इस फिल्म को दिए साढ़े चार स्टार्स और वो फरमाते हैं कि फिल्म कलर और ब्लैक एंड व्हाइट के बीच झूलती रहती है क्योंकि ये प्रोटैगनिस्ट की जिंदगी के कई दशक दिखाती है, उनके स्टूडेंट होने से लेकर उस शख्स तक के सफर को जो अपने विवादित इतिहास के साथ जी रहा है। और ये फिल्म ऑडियंस को एक दूसरे ही दौर में ट्रांसपोर्ट कर देती है। ये एक ऐसा सिनेमैटिक एक्सपीरियंस है जो आपको सोचने पर मजबूर करेगा और थ्रिल पैदा करेगा। दैनिक जागरण के मनोज वशिष्ठ ने इस फिल्म को दिए पांच स्टार्स और वो कहते हैं कि तारीफ करनी होगी क्रिस्टोफर नोलन की, जिस तरह से उन्होंने इस पूरे सब्जेक्ट पर अपनी पकड़ बना के रखी है। और फिल्म का मेजॉरिटी हिस्सा जो है वो ओपनहाइमर के नजरिए से है, यानी कि वो किस तरह से चीजों को समझते हैं, उनको देखते हैं। और तीन घंटे लंबी ये फिल्म है, पर भाई साहब इतनी टाइट बनी हुई है कि आपको पता ही नहीं लगेगा तीन घंटे कब हवा में हो गए। और लुडविग गोरानसन का जो म्यूजिक है वो दिल धड़का देता है भाई। तो ये थी आज रिलीज हुई फिल्म ओपनहाइमर के बारे में समीक्षकों की राय। और आज ओटीटी पर एक और फिल्म आई है बवाल, जिसमें आपको जाह्नवी कपूर और वरुण धवन भी दिखेंगे, तो आप वो भी देख सकते हैं। पर वो देखने से पहले और ओपनहाइमर देखने से पहले मेरी बॉलीवुड शायरी सुनते हुए जाइए। प्यार में धोखा खाए हुए लोग अक्सर ये गाते हैं, प्यार में धोखा खाए हुए लोग अक्सर ये गाते हैं,
हम जिस पे मरते थे आज उसको मरना है।
बेवफा का हिसाब आज करना है।
तो कैसी लगी आपको मेरी घटिया शायरी? नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। और जाने से पहले बीबीसी हिंदी का यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कीजिए, फ़ेसबुक पन्ना लाइक कीजिए, ट्विटर और इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो कीजिए। मैं लेता हूं आपसे विदा, मिलूंगा आपसे अगले हफ्ते। तब तक अपना ख्याल रखिए, बाय बाय, और ओपनहाइमर भी देख के आइए।